अच्छी खासी फ़ीस ले ली जाती है, अच्छे खासे पैसे ले लिए जाते हैं, लेकिन ये चीज़ें आपको नहीं बताई जाती हैं कि हमें क्या खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। तो इसके लिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। ये फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियो आपको मैं डिलीवर कर रहा हूँ और ये टोटली साइंटिफिक डेलिब्रेशन है। ये पूरी अच्छे तरीके से ऑथेंटिक एंड साइंटिफिक डेलिब्रेशन मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा हूँ। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और लास्ट तक अपने दोस्तों के साथ, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक ज़रूर करें। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे जिन लोगों को, जिन मरीज़ों को बलगम ज़्यादा बनता है उन मरीज़ों को क्या नहीं खाना चाहिए। दो दिन पहले मुझे चार लाइनें कहीं मिली, उन चार लाइनों के ज़रिए मैं आपको इस वीडियो में उस बीमारी के बारे में और बलगम में हमें क्या नहीं खाना चाहिए उनके लिए कुछ लाइनें मैं प्रस्तुत करना चाहूँगा। अगर वो लाइनें अगर आपको अच्छी लगें, अगर आपको समझ में आ जाए तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उन लाइनों में सब कुछ छिपा हुआ है जो आपको चाहिए। उन चार लाइनों में क्या लिखा था? कतली वाली बर्फ़ी, काजू वाली बर्फ़ी, गुलाब जामुन, रसगुल्ला, तरह तरह की मिठाइयाँ खाने के बाद जब हम अपनी किचन में गुड़ वाले डिब्बे में हमने हाथ डाला तो अंदर से आवाज़ आती है कि आ गए अपनी औकात पर। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है सीधा-सीधा कि हमें पहले ही समझ लेना चाहिए कि जिन मरीजों को बलगम बनता है या जिनको फेफड़ों से रिलेटेड इन्फेक्शन है वो मरीज क्या नहीं खाएं, कौन सी कौन सी ऐसी चीज़ें उनको नहीं खाना चाहिए। तो इस वीडियो में बारीकी से समझिएगा कि ऐसी कौन सी कौन सी चीज़ हैं जिनको खाने से आपकी प्रॉब्लम, आपकी समस्या बढ़ सकती है। सबसे पहले समझेंगे बलगम क्यों बनता है, हमारे फेफड़ों में क्यों जमता है और अगर बलगम बन रहा है तो बलगम कैसे कम कर सकते हैं। और उसके बाद हम समझेंगे कि बलगम अगर किसी मरीज को लंबे समय से क्रॉनिक प्रॉब्लम है, किसी व्यक्ति को लंबे समय से परेशानी है, तो उस व्यक्ति को क्या करना चाहिए, कैसे वो अपने बलगम को कम कर सकता है। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि बलगम होता क्या है। बलगम यानी कि जब भी हमारे शरीर के अंदर कोई इन्फेक्शन होगा, चाहे वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, चाहे वो वायरल इन्फेक्शन हो या फंगल इन्फेक्शन हो या कोई क्रॉनिक बीमारी हो, ट्यूबरकुलोसिस यानी टीबी की बीमारी हो सकती है। इसके अलावा कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको कैंसर की बीमारी हो सकती है, फाइब्रोसिस की हो सकती है, सीओपीडी हो सकता है, अस्थमा हो सकता है। कई प्रकार की बीमारियां फेफड़ों से संबंधित होती हैं जिसमें मरीज को बलगम बन सकता है। अब अगर किसी को बलगम बन रहा है तो वो बलगम को कैसे हम कम कर सकते हैं, और अगर बलगम किसी मरीज को किसी बीमारी की वजह से बन रहा है तो क्या करना चाहिए। तो बलगम बनने के कई सारे कारण मैंने आपको बताए हैं, जिनमें जो मोस्ट कॉमन होता है वो होता है एक फ्रिक्वेंट होने वाला इन्फेक्शन। फ्रिक्वेंट होने वाला इन्फेक्शन से सीधा मतलब है कि मरीज को बार-बार जुकाम, खांसी, कॉमन कफ कोल्ड होता रहता है, या इसके अलावा होता है एलर्जी। अगर किसी व्यक्ति को एलर्जी है तो अगर फ्रिक्वेंट इन्फेक्शन होगा या एलर्जी की किसी को शिकायत है तो उस मरीज को बलगम बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं क्योंकि उसको बार बार इन्फेक्शन होगा। देन उसके बाद में हो सकता है किसी मरीज को ट्यूबरकुलोसिस हो, यानी कि टीबी की बीमारी। तो टीबी की बीमारी में क्या होता है, मरीज का जो इन्फेक्शन होता है वो धीरे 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 बढ़ता जाता है। जब इन्फेक्शन बढ़ता है तो उस मरीज को बलगम बनने की समस्या भी लंबे समय तक परेशान करती है और उसको ज़्यादा बलगम बनना स्टार्ट हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी होगी। और हमें बलगम अगर बनता है तो बलगम बनने की वजह से जो और कॉम्प्लिकेशंस आपको आएंगे वो क्या-क्या होंगे। देखिए, जब भी हमारे फेफड़ों में बलगम इकट्ठा होता है तो आपको कुछ परेशानियां और एडिशनल में हो सकती हैं जिन्हें हम जटिलताएं या कॉम्प्लिकेशंस कहते हैं। तो इनमें कौन से कौन से ऐसे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं? सांस लेने में आपको तकलीफ हो सकती है, आपको हो सकता है कि फेफड़ों में और दुगनी स्पीड से आपका इन्फेक्शन बढ़ जाए। इसके अलावा फेफड़ों के अंदर जो ऑक्सीजन की मात्रा है वो कम होती चली जाएगी। जब फेफड़ों के अंदर ऑक्सीजन की मात्रा कम होगी तो हमारी पूरी बॉडी में ऑक्सीजन की मात्रा कम होगी। अब बच्चों में या बड़ों में, बुज़ुर्ग जो हमारे ओल्ड सिटीजन्स हैं उनमें जब ये जमता है बलगम हमारे फेफड़ों में, उनके फेफड़ों में, तो उनको घड़घड़ जैसी आवाज़ आती है। वो क्यों आती है कि जो हमारा एयरवे है उसमें ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है। जब भी एयरवे में ऑब्स्ट्रक्शन होगा शरीर में, अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो आपको याद रखिएगा कोई ना कोई दिक्कत होगी। तो अगर फेफड़ों में बलगम जम रहा है, एयरवे में जम रहा है, यानी कि ट्रैकिया के अंदर, ट्रैकिया के आसपास कहीं जम रहा है, तो उस मरीज को दिक्कत आएगी और उसको गड़गड़ गड़गड़ जैसी आवाज़ आएगी। पहचानने का सबसे अच्छा तरीका है, अगर आप स्टेथोस्कोप से चेक कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप स्टेथोस्कोप से चेक नहीं कर रहे हैं तो आप उसके पास में जैसी मरीज के में जाएंगे और उसको बलगम अगर ज़्यादा बनता है, निमोनिया की ज़्यादा शिकायत है, तो उसको घड़घड़ गड़गड़ गड़ जैसी आवाज़ उसके छाती से देखने को मिलेगी। जब भी वो सांस खींचेगा या जब भी वो सांस छोड़ेगा तो उसको ऐसी शिकायत होगी। ठीक है, तो ये एक साइन है, ये एक सिम्टम्स है, इसकी मदद से हम पहचान सकते हैं कि किसी मरीज को, किसी व्यक्ति को फेफड़ों के अंदर बलगम बन रहा है और उसको बलगम इकट्ठा हो रहा है, राइट। इसके अलावा और क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, तो उसमें सबसे जो मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशंस था वो है कि मरीज को निमोनिया जल्दी हो सकता है, निमोनिया बार बार होगा, क्योंकि इन्फेक्शन अगर है वहाँ पर प्रेजेंट तो निमोनिया ज़्यादा हो सकता है, सीवियर कंडीशन हो सकती है। और जब सीवियर निमोनिया होता है तो उसके भी कई सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। पेशेंट की ब्लड रिपोर्ट्स पूरी सारे जो पैरामीटर्स होते हैं वो डिस्टर्ब आएंगे, डब्ल्यू बी सी बढ़ जाएगा और भी कई सारे ऐसे सेल्स होते हैं जो बढ़े हुए देखने को मिलेंगे। तो उस मरीज़ को अगर बलगम बनता है और अगर उस मरीज़ को बलगम जैसी प्रॉब्लम्स है तो उस मरीज़ को क्या नहीं खाना चाहिए वो समझ लेते हैं। सबसे पहली चीज़ें कि उस मरीज़ को ठंडी चीज़ें, जो ठंडी तासीर वाली चीज़ें होती हैं वो नहीं खानी चाहिए। ठंडी तासीर वाली चीज़ें क्या होती हैं, आपने देखा होगा मूली। अगर किसी व्यक्ति को गले में या छाती में उसको बलगम जमता है तो इस चीज़ को ध्यान रखें, मूली उस मरीज़ को बिल्कुल न दें क्योंकि ये ठंडी होती है और मरीज़ को ये सर्दी के मौसम में स्पेशली नहीं खाना चाहिए, ऐसे मरीज़ को जिसको बलगम बनती है या फेफड़ों के मरीज़ हैं, इस बात को ध्यान रखें, उनकी परेशानी बढ़ सकती है। तो मूली आपको नहीं खाना है, इस चीज़ को आप विशेष तरीके से नोट कर लें किसी डायरी में कि आपको याद रहे, राइट। तो मूली नहीं खानी है। इसके अलावा जो डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं, अब डेयरी प्रोडक्ट्स मैं क्यों आपको मना कर रहा हूँ, कई ऐसे डॉक्टर्स होते हैं, कई ऐसी जगह पर आप जब जाते हैं तो उन वो आपको बताते हैं कि ये नहीं खाना, वो नहीं खाना, लेकिन कई जगह पर आपको नहीं बताया जाता है। आपसे अच्छी खासी फ़ीस ले ली जाती है, अच्छे खासे पैसे ले लिए जाते हैं, लेकिन ये चीज़ें आपको नहीं बताई जाती हैं कि हमें क्या खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। तो इसके लिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। ये फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियो आपको मैं डिलीवर कर रहा हूँ और ये टोटली साइंटिफिक डेलिब्रेशन है। ये पूरी अच्छे तरीके से ऑथेंटिक एंड साइंटिफिक डेलिब्रेशन मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा हूँ। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और लास्ट तक अपने दोस्तों के साथ, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक ज़रूर करें। तो यहाँ पर आपको मूली नहीं खानी है, डेयरी प्रोडक्ट्स आपको नहीं खाने हैं। डेयरी प्रोडक्ट्स आपको क्यों नहीं खाने? डेयरी प्रोडक्ट्स खाने का एक पीछे एक मैं कारण आपको बताने की कोशिश करता हूँ। जब भी हम डेयरी प्रोडक्ट्स खाते हैं तो इनके अंदर चिकनाहट होती है और ये चिकनाहट आपके बलगम को बढ़ाती है, इसलिए आपको डेयरी प्रोडक्ट्स नहीं खाने। डेयरी प्रोडक्ट्स में क्या क्या आता है? चीज़ है, बटर है और इसके अलावा दही है, मट्ठा है, मक्खन है, घी है। ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती हैं। जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं वो आपको नहीं खाने हैं। इसके अलावा और क्या नहीं करना चाहिए खाने पीने में अगर हम बात करें तो ऐसी ठंडी चीज़ें जैसे जूसेस वगैरह आपको नहीं पीने चाहिए अगर जिनको बलगम बनता है। स्पेशली सुबह के टाइम पे तो बिल्कुल भी नहीं पीने चाहिए। सुबह के टाइम पे मीठी चीज़ें हैं या फिर उनको जो शुगर वाले जो जूसेस होते हैं वो नहीं लेने चाहिए। जूसेस से भी आपको प्रॉब्लम्स हो सकती है। चॉकलेट्स भी नहीं लेनी चाहिए, चॉकलेट से भी आपको दिक्कतें हो सकती हैं। ये सारी चीज़ें आपको नहीं खानी है अगर किसी को बलगम बनता है तो। इसके अलावा और क्या नहीं करना चाहिए, ऐसी जगहों पर न जाएं जहाँ पर ठंडा मौसम ज़्यादा रहता है या फिर ऐसी सिचुएशन जहाँ पर ठंडी ज़्यादा रहती है तो प्रॉपर तरीके से कपड़े पहन के जाएं जिससे कि आपको सर्दी ना लगे। अगर सर्दी लगेगी तो फिर आपकी ये जो बलगम वाली समस्या है वो बढ़ जाएगी, राइट। इसके अलावा फ्रीज की रखी हुई चीज़ें आपको नहीं खाना है। फ्रीज में कई सारी चीज़ें लंबे समय तक हम रखे रहते हैं, एक एक दिन तक इवन रखा रहता है कई लोगों के यहाँ पे, तो वो चीज़ें आपको परेशान करेगी, वो चीज़ आपको दिक्कत करेगी। फ्रिज का अगर मटेरियल खाना है तो उसका सबसे अच्छा तरीका ये होता है, आज हमने फ्रिज में रखा और फ्रिज में से निकाला तो कम से कम एक घंटे उसे बाहर रखें। जैसे ही वो एक घंटे फ्रिज के बाहर रहेगा, उसकी जितनी भी फ्रिज की जो उस, उसके अंदर जो केमिकल्स गए हैं या जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो हमें नहीं दिखाएगा, राइट। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी। फ्रिज की रखी हुई चीज़ें बिल्कुल भी नहीं खाना है, सारी अवॉइड्स करें। इसके अलावा ठंड में अगर आपको निकलना है तो कपड़े पूरे तरीके से पहनें और जो एलर्जी वाले एरियाज़ हैं जहाँ पर आपको लगता है कि धूल, मिट्टी, धुआं, केमिकल्स, फ्यूम्स या फिर पेट्स हेयर्स हैं या डस्ट माइट्स हैं, ये अगर रहते हैं तो इस एरिया में जाने की कोशिश न करें, कम अवॉइड करें, मतलब कि इस एरिया में जाने से बचें जिससे कि आपकी जो समस्या है वो नहीं बढ़े, राइट। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी होंगी। मुझे लगता है कि ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा। इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। इस तरह के वीडियोस आपको बहुत कम देखने को मिलते हैं क्योंकि कोई नहीं बनाता है आजकल, किसी को कोई नहीं पड़ी है। आपसे उम्मीद यही रहेगी कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, क्योंकि ये जो फ्री ऑफ कॉस्ट में इंफॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ, ये इन्फॉर्मेशन पैसे खर्च करने के बाद भी आपको नहीं मिलती है। इसलिए मैं आपसे निवेदन यही करूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं फिर मिलता हूँ उसी तरीके से नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।